नमस्कार मेरे युवा और मेहनती सोयाबीन की खेती करने वाले किसान साथियों सोयाबीन की फसल सोमनाथी करेगा सफल के नौवे एपिसोड में आपका स्वागत है मैं सोमनाथी फिर से हाजर हूँ आपकी फसल को और भी अधिक सफल और उपजाव बनाने के उपायों के साथ पिछले एपिसोड में हमने कीट प्रकोप और उनके प्रबंधन पर चर्चा की थी आज हम बात करेंगे आपकी सोयाबीन की फसल के लिए दो महत्वपूर्म उतपाद बोल्टार प्लस और डिफीटर के बारे में जो आपकी फसल को बेहतर उतपादन और सुरक्षा प्रदान करेंगे बोल्टार प्लस एक उननत प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर है जो आपकी सोयाबीन की फसल को तेजी से विक्सित करने और उसकी पैदावार बढ़ाने में मदद करता है बोल्टार प्लस के फाइदे यह उतपाद पौधों के विकास को बढ़ावा देता है जिससे आपकी फसल का आकार और गुणवत्ता बढ़ती है बोल्टार प्लस का उप्योग करने से पौधों में अधिक फूल आते हैं और फलिया भी ज्यादा बनती है जिससे उपज में व्रिधी होती है बोल्टार प्लस सोयाबीन की फलियों को पूरी तरह से भरने में मदद करता है जिससे वजंदार और चमकदार दाने बनते हैं और उतपादन में बढ़ोत्री होती है यह पौधों को मजबूत बनाता है जिससे वे विपरीत मौसम और कीट प्रकोप का सामना बेहतर तरीके से कर सकते हैं डिफीटर एक शक्तिशाली फंगी साइड है जो आपकी सोयाबीन की फसल को विभिन फंगल रोगों से सुरक्षित रखने में मदद करता है डिफीटर के फायदे डिफीटर बलाइट, रस्ट और अन्य फंगल रोगों को नियंतरित करता है जिससे आपकी फसल स्वस्थ रहती है फंगल रोगों से बचाव के कारण आपकी फसल की गुनवत्ता बढ़ती है जिससे बाजार में उसका मूल्य भी अधिक होता है इसका असर लंबी अवधी तक रहता है जिससे आपकी फसल को लगातार सुरक्षा मिलती है बोल्टार प्लस और डिफीटर का सही समय पर उप्योग करके आप अपनी सोयाबीन की फसल को बेहतर विकास और सुरक्षा प्रदान कर सकते है उत्पादों का उप्योग निर्देशों के अनुसार करें और हमेशा उचित मात्रा में छिड़काव करें प्रिये किसान भाईयों इन उत्पादों का सही तरीके से उप्योग करके आप अपनी सोयाबीन की फसल से अधिक उपजप्राप्त कर सकते हैं और फसल को रोगों से सुरक्षित रख सकते हैं तो मिलते हैं अगले एपिसोड में जहां हम आपकी फसल को और भी अधिक सफल बनाने के नए उपायों पर चर्चा करेंगे जै हिंद जै किसान जै सोमनात